कभी सुबह सुबह तो कभी देर रात और कभी कभार ऑफिस में बैठे हुए भी पेट खराब हो सकता है। पेट में एसिडिटी और गैस बनना तो ऐसी दिक्कतें हैं जो उठना बैठना तक मुश्किल कर देती हैं। वहीं कब्ज होने पर दिन का चैन और रातों की नींद उड़ जाती है। ऐसे में खास तौर से इन परेशानियों को दूर करने के नुस्खे ढूंढे जाते हैं। नुस्खे इसलिए क्योंकि इन आम दिक्कतों के लिए आए दिन गोली खाने का मन नहीं करता। तो चलिए बिना किसी देरी के जान लेते हैं किस तरह एसिडिटी और कब्ज जैसी पेट की आम दिक्कतों को घर पर ही ठीक किया जा सकता है। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें और हमारे साथ बने रहें। हम सबसे पहले बात करते हैं अदरक की। अदरक को उसके औषधीय गुणों के लिए जाना जाता है। खास तौर से पेट की दिक्कतों में अदरक का इस्तेमाल होता है। अगर आपको एसिडिटी, पेट फूलने, जी मिचलाने या फिर कब्ज की दिक्कत है तो आप अदरक के पानी या अदरक की चाय का सेवन कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए अदरक को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लें। इसके बाद पाँच से दस मिनट उबालने के बाद गैस से उतारें और कप में निकालें। स्वाद के लिए इसमें शहद मिलाया जा सकता है। अब हम बात करते हैं दूध और घी की। यह नुस्खा कब्ज के लिए है। कब्ज से छुटकारा पाने के लिए दूध में घी डालकर पिया जा सकता है। इसे रात के समय पीने से ज़्यादा फायदा मिलता है। आप अगर घी डालकर दूध नहीं पीना चाहते तो गर्म पानी में घी डालकर भी पिया जा सकता है। इससे मल त्याग करने में आसानी होती है। अब हम बात करते हैं नींबू के पानी की। विटामिन सी से भरपूर नींबू सोल्यूबल फाइबर का भी अच्छा स्रोत है। इसके चलते कब्ज और एसिडिटी होने पर नींबू का पानी पीने की सलाह दी जाती है। अगर बच्चा आमतौर पर नींबू पानी पीता है तो उसे भी कब्ज होने पर नींबू का पानी दिया जा सकता है। अब हम बात करते हैं सौंफ की। सौंफ में पेट को आराम देने वाले गुण पाए जाते हैं। यह विटामिन, खनिज और डाइटरी फाइबर से भरपूर होता है। इसे एसिडिटी दूर करने के लिए खाया जा सकता है। सौंफ के दाने चबाने में भी फायदा मिलता है या फिर आप गर्म पानी में सौंफ डालकर कुछ देर उबालें और फिर उसे छानकर पिएं। यह पानी पेट को आराम देने में असरदार है। अब हम बात करते हैं पुदीने की। असल में पुदीना पेट के लिए बेहद अच्छा होता है। इसमें कूलिंग एजेंट होते हैं और यह एसिडिटी और जी मिचलाने से तुरंत राहत देता है। पानी में पुदीने के पत्ते डालकर उबालकर पी लेने पर एसिडिटी की दिक्कत दूर हो जाती है।
साथ ही हल्के फुल्के पेट दर्द से भी छुटकारा मिलता है। तो ये थे कब्ज और एसिडिटी से छुटकारा पाने के कुछ सरल से घरेलू आयुर्वेदिक उपचार जो हमने इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक साझा किए हैं। हमें उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें।